हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। मैं आशा अपने गार्डन में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? आज मैं इस सेकुलेंट के बारे में बताऊंगी। जेली बेन सेकुलेंट भी कहते हैं इसे, बनाना सेकुलेंट भी कहते हैं। आज मैं आपको इसकी केयर टिप्स बताऊंगी और इसे अपने गार्डन में कैसे रखें कि सालों साल बना रहें, ये सब हम उपाय सब बताएंगे आपको। उसके लिए आप मेरे वीडियो में बने रहिएगा। प्लांट से संबंधित सारी जानकारी मेरे वीडियो में आपको सुनने को मिलेंगी, देखने को मिलेंगी, तो आप मेरे वीडियो में प्लीज़ ऐसे बने रहिएगा। ये जेली बेन पौधा बहुत ही प्यारा खूबसूरत प्लांट होता है। ये पत्तियों से जाना जाता है, पत्तियों में ही इसकी खूबसूरती होती है। जेली बेन नाम इसलिए पड़ा कि इसकी पत्तियों में जेल नुमा होता है, जैसे ये एलोवेरा का प्लांट होता है ठीक वैसे ये भी होता है। उसी की एक वैरायटी होती है, लेकिन ये थोड़ा सा अलग होता है, वो अलग होता है। ये उस एरिया में मिलता है जहाँ पानी की कमी रहती है, वहाँ ये आसानी से ग्रो कर जाता है। ये इधर की एरिया का नहीं है, जहाँ पानी की कमी भीषण होती है वहाँ वाला ये प्लांट है। बहुत ही कम केयर में, कम देखभाल में, कम रख रखाव में, कम बजट में ये चलने वाला प्लांट है। इसको कट कटिंग के द्वारा आसानी से ग्रो किया जा सकता है। इसको कटिंग आप लगाएंगे तो आसानी से ग्रो हो जाएगा। मैंने इसको कटिंग से ही लगाया है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी किसी वीडियो में, आप देखिएगा। मैंने कटिंग से लगाया था और मुझे लगता है ये कटिंग चल चुका है। अभी आपको मैं निकाल के भी दिखाऊंगी। और इसको पत्तियों से भी लगाया जा सकता है। ये देखिए, अगर इसकी पत्तियाँ किसी भी मतलब मिट्टी पर रख दीजिए, जहाँ मतलब ये मिट्टी पकड़े ना, या वहाँ रख दीजिए, आप भूसी ले लीजिए, कोकोपीट ले लीजिए, बस पानी का स्प्रे करके रख दीजिए। पंद्रह बीस दिन एक महीने में इसमें से न्यू बेबी प्लांट निकल जाएंगे। बहुत इजी टू ग्रो प्लांट होता है, कम रख रखाव है, कम केयर है, ज़्यादा मेहनत भी नहीं ये प्लांट मांगता है और आपके गार्डन में सालों साल बना रहेगा। बस इस बात का ध्यान रखना है कि इसकी मिट्टी अच्छी तैयार होनी चाहिए, इसको धूप भी उचित मात्रा में देनी चाहिए। अधिक मात्रा में धूप मिल जाएगा इस प्लांट को तो ये प्लांट की जो ये पीतियाँ सॉरी जो ये पत्तियां हैं ये पीली होकर ये नीचे गिर जाती हैं, ये पत्तियां सिकुड़ने लगती हैं और पीली होकर गिरने लगती हैं। तो प्लीज़ इस बात का ध्यान रखिए कि इसको ज़्यादा धूप न न दिखाएं। ये मेरे टेरेस पे था तो मैं इसको उठा के नीचे लाई हूँ, नीचे यहाँ रखूँगी। यहाँ एक घंटे की धूप जहाँ लगती है, क्योंकि अब भीषण ये गर्मी पड़ रही है, भीषण गर्मी सकुलेंट सब ख़राब हो जाते हैं। तो अब एक एक करके मैं सारा सकुलेंट अपने नीचे उठा के ले आऊँगी बालकनी में। वहाँ एक घंटे की धूप लगती है छनी छनी वाली, उसमें ये आसानी से चल जाएगी। इसको अधिक धूप की आवश्यकता नहीं होती है फ्रेंड, ना इसमें कोई फंगस का अटैक होता है। एक मिनट फ्रेंड, थोड़ा खांसी।
फ्रेंड स्किप करते करते खांसियाँ हो जा रही हैं, थोड़ी तबीयत नहीं ठीक है। और फ्रेंड ये लो मेंटेनेंस वाला प्लांट है, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये पत्तियों की वजह से ही ये जाना जाता है, पत्तियों की वजह से ही इसको खूबसूरती होती है। ऐसे हफ्ते में मात्र दो दिन पानी दीजिए, अधिक पानी ना दीजिए। भीषण गर्मी है तो पानी मिट्टी आप चेक करके ही पानी दीजिए। और ये जो ये प्लांट है ये वातावरण को शुद्ध करता है, घर के जो वातावरण है उसको ये शुद्ध करता है। तो प्लीज़ इसको अपने गार्डन में ज़रूर ज़रूर जगह दीजिएगा। और चलिए इसकी मिट्टी हम दिखाते हैं कि मैंने मिट्टी इसकी कैसी तैयार की है। मेरे इस मिट्टी में आ, बिल्कुल ही पानी नहीं रुकता है। चलिए देखिए, ये देखिए मैंने मिट्टी कैसी तैयार की है। मैंने इसमें मिट्टी फ्रेंड लिया ही नहीं है, मैंने बस इसमें बालू लिया है, आ, गोबर की खाद ली है। चलिए बता देते हैं इसमें क्या क्या लिया है डिटेल में। मैंने गोबर की खाद ली है, बालू ली है, भूसी ली है, कोकोपीट ली है और केचुए की खाद ली है। बस इतने लेकर और मैंने बहुत अच्छी वेल ड्राई मिट्टी तैयार की है। आ, जितना भी मैं पानी डालती हूँ फ्रेंड ये सब निकल जाता है। देखिए ये कितनी अच्छी है, इसमें मिट्टी मैंने डाला ही नहीं है, ये देखिए, और फिर भी अच्छे से चल रहा है। तो आप भी मिट्टी मत डालिएगा और ये आपके गार्डन में चला गया। और देखिए इसकी कितनी ड्रेनेज सिस्टम कितनी अच्छी है। इसको छोटे से छोटे कंटेनर में लगा सकते हैं। बस यही पानी का विशेष ध्यान देना रहता है और धूप का। इसको चिकनी मिट्टी में बिल्कुल ना लगाएँ क्योंकि ये जेली नुमा होती हैं, ज़रा सा भी पानी रुका तो तुरंत ये प्लांट गल जाती हैं। आपको टाइम नहीं लगेगा, छः घंटे में ये अपना असर दिखा देती हैं अगर इसमें अधिक पानी हो जाता है तो। जब भी बारिश होती है तो मैं इसको छुपाने जाती हूँ कि बारिश का पानी ये ना पाए। तो फ्रेंड इसको पानी से बचा के रखिएगा, हफ्ते में दो दिन पानी दीजिएगा। जब इसकी मिट्टी पूरी ड्राई हो जाएगी तब, और गर्मी में आप चेक करके डेली डाल सकते हैं। ठंडी में दो दिन, हफ्ते में दो दिन ही दीजिएगा ठंडी में। इसका ग्रोइंग सीजन यही फरवरी से स्टार्ट होता है। ठंडी में ये सकुलेंट विकास नहीं करता है क्योंकि ठंडी में ये विकास करने वाला प्लांट नहीं होता है। फ्रेंड इसे फर्टिलाइज़र में क्या देंगे, एन पी के ट्वेंटी ट्वेंटी या नाइन्टी नाइन्टी का एक चम्मच का चौथाई हिस्सा घोल के, इतने बड़े बड़े देखिए कितने बड़े गमले हैं, इतने बड़े बड़े गमलों में एक हिस्सा, एक चम्मच का चौथाई हिस्सा उसको एक मग पानी में घोल के या दोनों कंटेनर में डाल दीजिए, ये बहुत अच्छे से चलेगा और इसको किसी फर्टिलाइज़र की आवश्यकता नहीं होती है। ज़्यादा कुछ डालना है तो गोबर की खाद का लिक्विड बना के दीजिए, लिक्विड ही इसमें पड़ेगा फ्रेंड और कोई नहीं। हाँ, इस पर थोड़ा बहुत कभी-कभी कैट पिलर लग जाते हैं, ये इसकी पत्तियाँ ऐसे काट के खा जाते हैं, तो प्लीज़ इसको ध्यान दीजिएगा। कैटपिलर वगैरह लगेगा तो उसको निकाल के बाहर फेंक दीजिएगा, इसको कोई स्प्रे करने की आवश्यकता नहीं होती, खुद ही दिख रहा है।
चलिए तो दिखाते हैं कि मैंने कटिंग से इसको लगाया है। सबसे छोटा प्लांट इसमें ढूंढती हूँ फ्रेंड, मिल जा रहा है तो। एक मिनट फ्रेंड, कोशिश कर रही हूँ, हे भगवान अच्छे से निकल जाए। ये देखिए फ्रेंड, इसको मैंने कटिंग से लगाया था और ये देखिए कितने अच्छे से चल गया है। इसको मैंने कटिंग से लगाया था। फ्रेंड, अगर आपकी भी इस पेड़ की, अरे इस प्लांट की टहनियाँ लंबी हो जाएं तो आप मेरे तरीके से देखिए ऐसे काट के और लगा दीजिएगा, देखिए ग्रो हो गया है। हाँ, इसे मिट्टी मत डालिएगा, पानी का विशेष ध्यान दीजिएगा, ये आसानी से चल जाएगा। बहुत हार्डी प्लांट होता है, कम केयर मांगता है। तो देखिए मैंने उस प्लांट की सारी जितनी भी ऊपर की ब्रांचें थी सबको काट के लगा दी थी और ये अच्छे से हो गया है और पत्तियों से भी ग्रो हो जाएगा। तो पानी का विशेष ध्यान दीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा और धूप का। अगर इतने का आप ध्यान दे दीजिएगा फ्रेंड तो आपके गार्डन में ये सालों साल बना रहेगा, खूबसूरती में चार चांद लगा देगा। तो जब भी ये ऊपर थोड़ी सी ये ऊपर चली जा रही है ना, तो इसकी जो ये नीचे की पत्तियां हैं तो इसको ऐसे तोड़ के और निकाल लीजिए, या किसी भी ऐसे भुरभुरी वाली जो पॉटिंग मिक्स तैयार किए रहिएगा तो उसी पर रख दीजिएगा। एक महीने में ये छोटी से बेबी प्लांट तैयार हो जाएंगे। अब देखेंगे तो किसी दिन इसको मैं अलग-अलग गमले में करूँगी फ्रेंड, अभी तो समय ही नहीं मिल रहा है फ्रेंड। अब बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी फ्रेंड। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो please like, subscribe, comment and share ज़रूर करिएगा फ्रेंड। और बरसात में प्लीज़ इसको बचा लीजिए, नहीं तो बारिश का पानी पाएगा तो ये ख़राब हो जाएगा। आप खुद ही देखिए मैंने कितने अच्छे से ग्रो कर लिया है, मुझे खुद ही नहीं भरोसा हो रहा है। ये देखिए, अब ये देखिए कितने सारे, तो एक दो तीन चार पाँच छः एक साथ तैयार हो चुका है और पत्तियों से मैंने तैयार किया है। फ्रेंड, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो please like, subscribe, comment and share ज़रूर करिएगा। Thank you friend, आप लोग का प्यार सपोर्ट मुझे भरपूर मिल रहा है, उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद। आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोग का फ्रेंड। बाय।